दोस्तों, हमें से ज़ादा तर लोग पानी को इतना साधारन समझते हैं, कि उन्हें लगता है कि वो जब चाहें, जितना चाहें और जैसे चाहें पानी को पी सकते हैं, लेकिन उनका ऐसा सोचना बिल्कुल गलत हैं, क्योंकि पानी देखने में जितना साधारन लगता है, ये ह हमारे सरीर के सभी अंगों को ठीक तरह से काम करने और सरीर में पैदा होने वाले बिसैले पदार्थों को बाहर निकालने के लिए उतना ही जरूरी है पेट से लेकर तोचा तक और बजन बढ़ाने से लेकर बजन घटाने तक के सभी कामों में पानी सबसे महत्वपूर्ण घुमिकानी भाता है बिना पानी के हमारा सरीर भोजन से मिलने वाले न्यूट्रियंट्स को एब्जॉर्ब भी नहीं कर सकता इसलिए अगर पानी पीने की सही मात्रा इसके पीने का सही समय और किस तरीके से पानी पीने से क्या-क्या फाइदे और क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं अगर इसके बारे में ठीक से पता नहीं है तो फिर चाहे व्यक्ति कितने ही अच्छी से अच्छी चीजें खा ले उसका सही फाइदा सरीर को मिल ही नहीं पाता और इसकी बज़ा से भविस में बहुत सी सारीरिक समस्याओं और भयंकर बिमारियों का सामना करना पड़ता है जैसे की कबज, खाने का ना पचना, कैस बंदना, लीवर की कमजोरी, किड़नी में पथरी, सुस्ती, बार बार बीमार पड़ना, इसकिन एलर्जी, दाद खुजली, चहरे पर पिंपल्स और दाग धब्बे का होना, वाइट हैट्स, ब्लेक हैट्स, तुचा का बहुत ज़ जैसे कई बीमारियां, केवल पानी को गलत समय, गलत तरीके, और गलत मातरा में पीने से हो सकती हैं, इसलिए आज की इस वीडियो में हम जानेंगे, कि पानी हमारे सरीर में जाकर करता क्या है, पानी कब पीना चाहिए, और कब नहीं पीना चाहिए, पानी की सही मातरा क्या ह यानि एक दिन में कितने गिलास पानी पीना चाहिए, पानी को कैसे पीना चाहिए, अगर सरीर में पानी की कमी हो रही है, तो उसे कैसे पहचानना है, पानी को किस बरतन में इस्टोर करके रखना चाहिए, और पानी बजन बढ़ानी या घटाने में कैसे मदद करता है, तो चंतंत्र, किटनी, लीवर, फेफडे, मस्तिस्क, आदी पानी की मदद से ही अपना काम सही तरीके से कर पाते हैं। इसके अलाबा, हमारे सरीर में पानी का सबसे अधिक उप्योग, सरीर की गंदगी को बाहर निकालने और कोशिकाओं को जिंदा रखने में होता है। मल, मूत्र, पसीना और स्वास के जरिये सरीर को साफ रखने में हमारे सरीर से रोज लगभग 2 लिटर पानी बाहर निकल जाता है, जिसे सरीर में रेश्टोर करना भी जरूरी होता है। अब प्रश्ण उठता है कि एक दिन में हमें कितना पानी पीना चाहिए और अगर सरीर में पानी की कमी हो गई है तो इसका पता हमें कैसे चलेगा। और अगर लंबे समय तक सरीर में पानी की कमी बनी रहती है तो फिर ये लक्षण अभी से में गंभीर बीमारी का रूप भी ले सकते हैं। इसलिए हर दिन परियाप्त मात्रा में पानी का पीना बहुत अवस्याख होता है। अब प्रस्ण उठता है कि एक दिन में कितना पा रखता है। वैसे एक बैक्ति को दिन भर में कितना पानी पीना चाहिए इसकी कोई निश्चित मात्रा फिक्स नहीं है। पानी की मात्रा उस बैक्ति की सेहत वह जहां रहता है वहां का मौसम, उसका वज़न और उसके दिन भर की फिशकल एक्टिविटी पर निर्भर करता ह लेकिन फिर भी एक समाने व्यक्ति को दिन भर में कम से कम 10-12 गिलास पानी जरूर पीना चाहिए और अगर कोई व्यक्ति फल, हरी सबजिया, दूद और जूस का तिरिक सेवन करता है तो उसके पानी पीने की मात्रा इससे भी कम हो सकती है क्योंकि उसके सरीर को इन सभी चीजों से भी काफी सारा पानी मिल जाता है लेकिन गर्मी के मौसम में पानी की मात्रा बढ़ाई जा सकती है और वो लोग जो एकसरसाइज ये सरेरिक महनत वाला काम करते हैं उन्हें भी समानी लोगों के तुलना में थोड़ा ज़्यादा पानी पीना चाही अब यहां अंगला प्रस्न ये उठता है कि क्या जरूरत से अधिक पानी पीने पर सरीर को कोई नुकसान भी हो सकता है तो इसका उत्तर है हाँ क्योंकि जरूद से ज़्यादा कोई भी चीज हानी कारखी होती है ज़्यादा मात्रा में पानी पीने से हमारी किड्नी का काम बढ़ जाता है और खुन में सोडियम की मात्रा कम होने का खत्रा बढ़ जाता है लेकिन ऐसा होने के चांसेस बहुत कम है क्योंकि अक्सर लोग उतना भी पानी नहीं पी पाते जितने में ये सारी समस्याइं शुरू हो ये सारी समस्याइं तभी होती है जब बैक्ती एक दिन में कम से कम 4-5 लिटर से ज़्यादा पानी पी ले अब प्रस्ण उठता है कि पानी को किस तरीके से पीना चाहिए यानि पानी पीने का सही तरीका क्या है अक्सर लोगों को लगता है कि वो पानी को जितना चाहें और जैसे चाहें पी सकते हैं लेकिन उनका ऐसा सोचना बिल्कुल गलत है क्योंकि एक ही तरह के पानी को अलग-अलग तरीके से पीने से उसका हमारे सरीर पर अलग-अलग तरह का असर पड़ता है आपने अपने बड़ों को यह कहते हुए सुना होगा कि खड़े होकर पानी नहीं पीना चाहिए क्योंकि इससे जोड़ों में दर्द हो सकता है खेर इसके पीछे एक आयुर्वेदिक कारण है आयुर्वेद के अनुसार खड़े होकर कुछ भी पीने से सरीर में तरल प्रदार्थों का संतुलन बिगड़ जाता है जिससे जोडों में अतरीक्त तरल प्रदार्थ जमा हो जाता है जिससे उम्र बढ़ने के साथ जोडों में दर्द होने की समस्या सुरू हो जाती है इसलिए पानी को हमेशा बैठ कर और आराम से घूट घूट करके पीना चाहिए पानी का एक घूट मुह में भरने के बाद उसे कुछ सेकेंट तक मुह में इधर-उधर घूमाएं उसके बाद गुटकें क्योंकि ऐसा करने से हमारे मुह में उपस्थित लार जो की छारी यानि एलकलाइन नेचर की होती है वह पानी में अच्छे से घुल जाती है और पेट में जाकर पेट के अमली मध्यम को उदा सीन कर देती है जिसे ऐसी डिटी और पेट फूलने जैसी समस्याओं से छुटकारा मिलता है और पाचन सक्ती मजबूत होती है इसके विपरीद जल्दी जल्दी पानी पीने से मुह की लार उस पानी में नहीं घुल पाती और हमारी किटनी भी उस पानी को ठीक से फिल्टर नहीं कर पाती इसलिए पानी को हमेशा बैठ कर आराम से तीन से चार सांसों में ही पीना चाहिए इसके साथ ही एक बार में एक या डिर्ड गिलास से ज़्यादा पानी नहीं पीना चाहिए क्योंकि एक ही बार में ज़्यादा पानी पी लेने से हमारी किटनी उस पानी को ठेक से फिल्टर नहीं कर पाती और फिर वह पानी बिना इत्समाल हुए ही पेसाब की जड़िये सरीर से बहा निकल जाता है अब अगला प्रस्थ उठता है कि पीने का पानी ठंडा गरम या नॉर्मल कैसा होना चाहिए दोस्तों हम जब भी कोई ठंडी चीज खाते या पीते हैं तो पहले हमारा सरीर उस चीज को सरीर के तापमान तक गरम करता है फिर उस पर अपना काम सुरू करता है पानी के साथ भी कुछ ऐसा ही होता है जब हम बहुत ठंडा या सीदे फिर से निकाल कर पानी पी लेते हैं तो पहले हमारा सरीर उस पानी को गरम करता है फिर काम में लेता है और इस प्रक्रिया में सरीर की बहुत स्यूर्जा खर्च हो जाती है और हमारे सरीर को भी इस पानी के उपयोग के लिए तब तक गिंदजार करना पड़ता है जब तक यह करम नहीं हो जाता और इसके साथ ही ठंडा पानी हमारे द्वारा खाए गए खाने को बहुत सक्त बना देता है जिससे पाचन क्रिया धीमी पड़ जाती है और कब जोने की संभावना बढ़ जाती है। इसलिए पानी हमेशा कमरे के तापमान का या फिर हलका गरम ही पीना चाहिए क्योंकि ऐसे पानी को हमारा सरीर तुरंत काम पर लेता है और हमारे द्वारा खाए गए खाने को तोड़ने में भी हलका गरम पानी बहुत मदद करता है जिससे पाचन सक्ती बढ़ती है और पेट भी खुलकर साफ होता है अब अगला प्रस्न उठता है कि पानी को कब पीना चाहिए और कब नहीं पीना चाहिए तो पहले हम यह जान लेते हैं कि पानी को कब-कब नहीं पीना चाहिए पहला खाना खाने के तुरंत बाद पानी नहीं पीना चाहिए जैसे ही खाना हमारे पे और अम्ल पानी में घुलकर बहुत पतले हो जाते हैं जिससे हमारी पाचन क्रिया बहुत धीमी हो जाती है या ये कहो कि भोजन सही से पचने की बजाए सड़ना शुरू कर देता है और जब ये भोजन सड़ता है तो ना केवल हमारा सरीर इस भोजन से मिलने वाले पोसक बलकि हमें भोजन के सड़ने से होने वाली बहुत सी बिमारियों का सामना भी करना पड़ता है जैसे पेट का फूलना, गैस बनना, कबचिका होना, एसिडिटी इत्यादी आपने बहुत से लोगों को कहते भी सुना होगा कि मैं तो हमेसा अच्छा और हेल्दी खाना ही खात एक या दो घूट पानी पी लेने में कोई बुराई नहीं है, लेकिन यहाँ एक या दो घूट से मतलब है सिर्फ गले को गीला करने जितना पानी पीना, आयूरवेद के अनुसार, खाना खाने से 40 मिनट पहले और खाना खाने के एक घंटे बाद आप मन भर कर पानी पी सकत दोस्तों, दिन के समय पानी पीना जितना फायदे मंद होता है, रात में ज़्यादा पानी पीना उतना ही नुकसान पहुशा सकता है, क्योंकि सोते समय हमारा सरीर अराम किस्तिती में होता है, यानि वह उतना एक्टिव नहीं होता जितना दिन में होता है, इसलिए रात में पिया गया पानी बिना ठीक से इत्समाल हुए सीधा किटनी में फिल्टर होने बहुँच जाता है जिससे हमारी किटनी पर एक्स्रा जोड पड़ता है और उसे नुकसान पहुचता है इसके साथ ही नीन से बार बार उठका ट्वैलेट जाने की भी जरूत पड़ सकती है जिसस से कम 45 मिनट से एक घंटे का गैप जरूर रखें क्योंकि जल्दी जल्दी पानी पीते रहने से पानी हमारे सरीर में ठीक से इत्समाल हुए बिना ही पेसाब के जरिये बाहर निकल जाता है और इससे बार बार पेसाब आने की समस्या भी सुरू हो सकती है तीसरा फल खाने के तुरंत बात पानी पीने से खाई हुई चीज बहुत सक्त हो जाती है जिससे पाचन क्रिया बहुत धीमी पड़ जाती है और यहां तक कि कुछ लोगों को सरदी खासी और चुखाम तक हो जाते हैं इसके साथ ही बहुत ज़्यादा गर्म चीजें जैसे चाय, कॉफी और सू भी प्यास लगे पानी पीना चाहिए लेकिन एक समय जब आपको पानी पीना कभी नहीं भूलना है और वो समय है सुबह जागने के तुरंत बाद, रात भर खाना पशाने की बज़े से हमारे पेट और आतों में बहुत से गंदगी और जहरीली पदार्थ पैदा हो जाते है लेकिन जब हम सुबह सुबह बिना कुछ खाई पिये, खाली पेट, दो से तीन गिलास पानी पीते हैं तो हमारे पेट और आतों की सारी गंदगी मल और मूत्र के माध्यम से सरीर से बाहर निकल जाती है और पेट भी एक बार में अच्छी तरह से साफ हो जाता है आयुरबेद में सुबह की मुझ की बासी लार को अमरत्भूले कहा गया है हमारे मुह की लार जो की छारी यानि एलकलाइन होती है जब वे सुवे सुवे पानी में घुल कर पेट में जाती है तो पेट के एसिडिक मीडियम यानि अमली माध्यम को उदासीन कर देती है जिससे एसिडिटी, गैस और जलन जैसी समस्याओं से छुटकारा मिल जाता है अब आखरी प्रश्ण की पानी को किस बरतन में इस्टोर करके रखना चाहिए पीने के पानी को आप चांदी, तांबे या काच के बरतन में इस्टोर करके रख सकते हैं लेकिन पीने के पानी को कभी भी प्लास्टिक के बरतन में इस्टोर करके ना रखें क्योंकि प्लास्टिक के बरतन में रखे हुए पानी में प्लास्टिक के माइक्रो इंग्रेंट खुल जाते हैं जो कि पानी के साथ हमारे सरीर में पहुँचकर बहुत सी बिमारियों को जन्म दे सकते हैं। आयूर बेत सलाह देता है कि आपको पानी तामे या चांदी के बरतन में रखना चाहिए। अगर आप तामे या चांदी के गिलास में भी पीते हैं तो भी बहतर है। चांदी और तामे के बरतन में संग्रहित पानी को पीने से सरीर के वात, पित और कफ जैसे दोसों को संतुलित करने में मदद मिलती है। इन धातुओं में जमा पानी सकरात्मक रूप से चार्ज हो जाता है, जो इम्मनीटी को बढ़ाने में मदद करता है, पाशन प्रक्रिया तक ताजा और ठंडा बनाए रखती है, यह पानी ऐसी डिटी और तोचा संबंधी समस्या को कम करने में मदद करता है, इतना ही नहीं, मिट्टी के बरतन में रखा पानी जीवन सक्ती और ताकत को बढ़ाता है, हम जो खाना खाते हैं, उसका धिकांस हिस्जा सरीर में अमली करता है, मिट्टी चारी प्रक्रती की होती है, जो अमली अखाते पदार्थों के साथ क्रिया करती है, और परियाप्त पी-च संतलन प्रदान करती है, यह पानी ऐसी डिटी और गैस समंधी समस्याओं को दूर करने में मदद करता है, यह पानी किसी भी प्रकार के रसाइनों से मुक्त होता है और इसलिए मिट्टी के बरतन का पानी पीने से मेटाबलिजम को बढ़ावा देने मदद मिलती हैं मिट्टी के बरतन में रखा पानी पीने से बाचन सक्ति बढ़ती है और वात पित और कफ नामक तीनों दोस संतुलित होते हैं तामबा एक ग्यात एंटी ओक्सिडेंट है इसलिए इसमें रखा पानी पीने से तोचा जबान रहती है और कैंसर के होने के संभावना कम हो जाती है इसके साथ ही वो लोग जो हाई ब्रेड प्रेसर और मोटापे से परिसान है तामे के बरतन में रखा पानी पीना उनके लिए बहुत ही फाइदे मंद साबित हो सकता है क्योंकि तामबा सरीर की अतरिक्त चर्वी को पानी में घोल कर बजन कम करने में मदद करता है दोस्तों आईए अब जल्दी से समराइज कर लेते हैं कि हमने इस वीडियो में क्या-क्या सीखा पहला, पानी को कभी भी खड़े होकर या भागते हुए नहीं पीना चाहिए पानी को हमेशा बैठ कर अराम से घूट-घूट भर कर पीना चाहिए दूसरा, कभी भी जादा ठंडा पानी नहीं पीना चाहिए पानी या तो हलका गरम या फिर रूम टेंपरेचर पर होना चाहिए तीसरा, पानी को हमेशा खाना खाने से 40 मिनट पहले और खाना खाने के एक घंटे बाद ही पीना चाहिए चौधा, हमेशा सुबह उठकर बिना ब्रेस किये और बिना कुला किये दोसे तीन गिलास पानी पीना चाहिए और पांच माँ, पीने के पानी को हमेशा तांबे, कांच या मिट्टी के बरतन में ही इस्टोर करके रखना चाहिए दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि अगर आप पानी पीते समय इन सभी बातों का ध्यान रखते हैं तो सेहत से जुड़ी आपकी कई सारी समस्याएं समाप्त हो जाएंगी और आपका पाचन भी मजबूत रहेगा, जिससे बजन बढ़ाने या घटाने में बहुत आसानी होगी मुझे उम्मीद है कि पानी पीने के इन नीमों को अपनाने के कुछी हपतों बात आपको आपकी सेहत में अच्छा कासा सुधार महसूस होने लगेगा और वीडियो में यहां तक बने रहने के लिए आप सबका तहे दिल से धन्यवाद